हेलो फ्रेंड्स हमने इस राजस्तान जी के शुरू किया है राजस्तान फार्मासिस्ट एक्जाम के लिए हमने इसका कल एक पार्ट डिसकस किया था 30 क्वेशन्स डिसकस किये थे आज हम अपना इसमें आज शुरू करते हैं में वर्दमन पार्टशाला की स्थापना किसने की तो किसने यह याद रखना है वर्दilly पार्टशाला की स्थापना और कब वहाँ ऑद लिक्व में और किसने की आरजुनला सेठि ने तो रमितो यसे पूचती ने कि आज शुरू सकते है कब हुई तो 1905 में हुई याद रखना है 1905 में जैपूर में और अरजुनाल सेठी ने वर्दमान पाठशाला की सापना की नेक्स्ट इस यूनिस्को वर्ड हैरिटेज में कौन सा सम्मेलित है तो ये क्वेशन था ये कल भी डिसकस किया था ये तो यह ऐसे क्वेशन रिपीट होते है जंतरमंतर व्याद शाला है ये यूनिस्को की वर्ड हैरिटेज में ये शामिल है नेक्स्ट है लोक नाट्य ऐसे ये कुछामने ख्याल है तुर्रा कुलंगी ख्याल है अली बक्षीस ख्याल है और रम्मत जैसल मेर और बीका नेर की फेमस है रम्मत, और जो स्वांग में जैसे किसी का भी जैसे गाव में होता है ना जैसे कोई भी हनुमान जी का कोई भी एक जो एक व्यक्ति होता है कि किसी का भी कोई धार में किया किसी का भी रूप लेके उसका भी नहीं करता है तो जैसे हनुमान जी का रूप जैसे कपड़े पैन के और फिर वो उनका उनकी तरह करते सवांग में जो व्यक्ति होता है एक ही व्यक्ति होता और वो जह करता है उसे बहरूपिया कहते है और राजस्तान के जान कि लाल भांड़ उन्होंने इस वांग जो ये लोकनाटे है इसको विश्व में परसिद्धी दिलाई नेक्स्ट क्या है ततवाद्य ऐसे ताइम में से कौन सा ततवाद्य है चार ओप्षन थे तो उसका आंसर जंतर है जंतर क्या है ततवाद्य है और दूसरे ओप्षन थे जैसे सुशीरवाद्दे के option दे वे बाग की आल गोजा ये option थे वो दूसरे सुशीरवाद्दे के तो इसमें जो ये answer इसका ततवाद्दे कौन सा है जंतर जंतर क्या है ततवाद्दे है जो तारों से बजाया जाता है और कौन कौन सा ततवाद्दे है इसमें आता है एक तार दो तारा कामायचा एक रावन हत्ता है एक अपंग एक है भपंग ये सब सतारा या रखना एक तारा दो तारा चो तारा भी आता है पर इसमें सतारा नहीं आता सतारा जो है वो सुशीर वाद्या में आता है तो question कई बर confuse करने के लिए देते हैं साथ में सतारा भी देते हैं सतारा क्या है सुशीर वाद्धे है इसमें नहीं आता ततवाद्धे में ततवाद्धे में ये एक तारा दो तारा कामाय चापंग भपंग रामन हत्ता ये सब क्या हैं ततवाद्धे है नेक्स है मेवाड परज के लाल वर्मा की धरम पतनी उनकी पतनी है नरायनी देवी वर्मा और इन्हों ने मेवाड परजा मंदल में महत्रपुन भूमी का निभाई और इसलिए यह जेल में भी गई थी इस परजा मंदल के दोरान नेक्स्ट कैसर वीटी कृष्णाचारी किस राज्य के दिवान थे त है ट्रैंच कमीशन का समंद्ध किस से है तो ऐसे ता कौन सा है जिससे कौन सा किसान आंदोलन जिसका समंद्ध ट्रैंच कमीशन से है तो उसका बेगू है बेगू किसान आंदोलन जो है उसका समंद्ध किस से है ट्रैंच कमीशन का समंद्ध है बेगू किसान आंदोलन से है यह जो बेगू किसान अंदुल यह बेगू कहां पढ़ता है और इसका नितर ने क्या राम नारायन चौधरी ने पृपाजी यह किर अंदूल में सहीद हुए थे पॉलिटिकल एजेंट थे पोलिटिकल एजेंट तो जैपूर का कोन था एडन था और कोटा का कोन था बर्टन और मेवाड का था शावर्स और मारवाड का कोन था मेक मोसन था मेवाड का शावर्स और मारवाड का मेक मोसन और ऐसे नहीं राज़ा भी याद करने हैं इनके तो जैपूर में था राम सिंग सेकिंड कोटा में भी राम सिंग सेकिंड और मेवाड में शावर्स तो सवरूप सिंग मेवाड का शाशक था सवरूप सिंग था तो ये इनके शाशक भी याद करने 18 सुस्तान की सरक्रांती के समय कौन-कौन शाशक थी यह भी कई बर पूछ लेते हैं कि नेक्स्ट है हल्दी गाटे के युद्धिसेपूर महाना परताब को समझाने के लिए कौन गया था तो इसका अमीर जलाल खान नेक्स्ट क्वेस्चन इज मारवाड के शाशक का पालन पोशन करने मारवाड के कि शाशक का पालन पोशन गोरा धाय ने किया तो इसका ये था किसने अजी सिंग मा जो मारवाड का अजी सिंग है उसका पालन पोशन किसने गोरा धाय ने किया ऐसे ही मेवाड में भी आता है मेवाड में जो उदाय सिंग ह के अप्शेश कहां से मिलते हैं काली बंगा सब्वेता कहा है हनुमानगर में है घगर नदी के किनारे हैं यह काली बंगा सब्वेता की सरवपरतम खोज किस ने की ति अमलानन्द घोश्णे की थी काली बंगा सब्वेताती की खोज अमलानंद गोश ने उसके बाद इसका उत्खरन कारे किस ने बीके लाल और बीबी थापर ने इसका उत्खरन कारे किया था और इसमें जुते ओवे खेत के अफशेश मिले हैं कई बर ये क्वेशन भी आता है कौन से सब्वेतात से जुते ओ परवर्ट जामबो जी विषनोई संपरदाय के परवर्थक जांबो जी है जिनोंगे गुरू गोरखनात से दिक्षा ली थी एक जसनाती संपरदाय के परवरत जसनात जी है जसनात जी के गुरू भी गोरखनात है और जांबो जी के गुरू भी क्या है गोरखनात है और जांबो जी का जनम कब हुआ था 1451 में 14-15-1 में हुआ था इनका नागोर के पीपासर में नागोर के संपर्दाई की पर्मुक पीट पूछी जाये तो वो कहा है मुकाम नोख्या में हैं विश्णोई संपर्दाई की परदान पीट का है, मुकाम नोख्या में हैं और वहीं पे इनकी समाधी स्थल भी है जापो जी का नेक्स затем 18 में एकलिंग जी का मंदिर बप्पा रावल ने बनवाय था बप्पा रावल का जो नाम है मून नाम तो काल भोज है था इनका नाम क्या था काल भोज और बप्पा जो है वो इनकी उपादी है तो बप्पा रावल का नाम काल भोज और इनोंने मेवाड में कैलाश पूरी में कहां पर रावल ने और मोर्य शाशक मान मोरी से इन्होंने चितोडगार दुर्ग जीता था मुद्ध को हखारकर चितोडगार दुर्ग पर आधिकार किया था कृस्टे बबपारावल याद रखना है इन्होंने केलाशपूरी में एक लिंदू का मंदिर बनवाए इसोने के सिक्के चलाए और मोरे शाशक मान मोरी को हड़ा कर चितोडगर दुर्ग पर अधिकार कर लिया नेक्स क्वेशन है और इनका वास्त्विक नाम क्या था काल बोज पपा इनकी उपादी थी नेक्स क्वेशन है राजिस्थान में सदाभारवन कहां मिलते हैं माउंट आबू म मिलते हैं नेक्स क्वेशन था जो थार एक्सप्रेस है वो मुनबाव से कहां पर तक जाती है तो यह मुनबाव से खोकरापार जो पाकिस्तान में वहां तक जाती है मुनबाव कहां है बाड़ मेर में है नेक्स क्वेशन है मंकी वैली किसे कहते है मंकी वैली जो गलता जी है उसको मंकी वैली कहते हैं यहां पर बोज़द अधिक बंदर की वज़ासे से मंकी वैली कहते हैं और यह कहां जैपूर में है नेक्ट वर्शन है बारा सितंबर को जो व्रक्ष महुष्व लगता है वो कहां पर लगता है वो लगता है खेजडली जोदपूर में लगता है यह बादर पर शुकल दश्मी को तेजा जी का मेला भी लगता है और ये वरक्ष मौसव है ये भी उसी दिन लगता है और ये 12 सितंबर को लगता है खेजडली जोदपूर में केंद विवार्द पुल्स थल्य सीमा कितनी हैं वो राजिस्तान की किल स्थल्य सीमा है और इसमें से जो 1070 km है वो ये क्या पाकिस्तान के साथ रैड किली फलेखा बनाती है जो 1170 है वो अंतर राश्ट्रिय सीमा है अंतर राश्ट्रिय सीमा कितनी है 1070 और इसको माइनस कर लेंगे इसमें से तो कितनी बचेगी 4850 क्या या अंतर राश्ट्रिय सीमा है ये कितनी ये क्या अंतर राश्ट्रिय सीमा है ये पाकिस्तान से लगती है और ये जो है ये किस किस से लगती है पांच राश्ट्रिय से लगती है कौन कौन से है पंजाब हर्याना यूपी एमपी और एक है गुजरात ये पांच राश् पाकिस्तान की सीमा पंजाब हर्याना यूपी एंपी और गुजराज से लगती है और यह कितनी है चार चार अजार आठसो पचास किलो मेटर है और जो पाकिस्तान से रैड क्लीफ रेखा बनाती है वह 1070 तो राजस्तान के कौन-कौन से जिले हैं जो यह यह रैड क्लीफ मना इसले म बाठमेर और भी को निर को कौन-कौन से हैं गंगा अगर जैसल म मईर बांद हैं सब्सक्राइब करनेर इनका सबसे ज्यादा सीमा बनाता है जैसलमेर कि रगती हैं पाकिस्तान श्याणार को सब्सक्राइब सब्सक्राइब और सबसे कम सीमा किस की लगती है, बीका नेर की लगती है, सबसे ज़्यादा किस की लगती है, सबसे ज़्यादा किस की लगती है, सबसे ज़्यादा है, जैसल मेर की कितनी है, 464 किलो मिटर है, सबसे कम बीका नेर की है, 168 किलो मिटर, किस की बीका नेर की? तो याद रखना है जैसल मेर की सबसे जादा 464 और है बिकानेर की सबसे कम 168 किलोमीटर है तो ये कुछ थलिय सीमा का कितना है 5920 किलोमीटर नेक्स्ट है यही क्वेशन है कितने राज्यों की सीमा राजिस्तान से लगती है तो कितने राज्य पांच राज्यों की सीमराजिस्तान से लगती है पंजाब, हराणा, यूपी, एंपी और गुजरात नेक्स्ट है सदा वाहिनी नदी कौन सी है सदा वाहिनी नदी है चंबल नदी के सदा वाहिनी नदी है और यह चंबल नदी है यह मध्या परदेश की जनापाव पहाड़ी से निकलती है जनापाव पहाड़ी महू मध्या परदेश से निकलती है उसके बाद यह चितोडगर जिले में भैस रोडगर के निकर चितोडगर जिले में परवेश करती है चितोडगर के बाद यह कोटा ब गुंदी सवाय मादवपूर करोली और धोलपूर नेक्स्ट है केंद्रिय भेड एव उन अनुसंधान केंद्र कहां पर है अविका नगर टोंक में है ये क्या है केंद्रिय भेड एव उन अनुसंधान केंद्र कहा है अविका नगर टोंक में नेक्स्ट क्वेशन है गारनेट क कांतली, साबी और सागी तो इसका अंसर कहा है सागी अंते परवाही नहीं है तो कौन-कौन सी अंते परवाही ये कांकनी है, कांतली है, साबी है और कौन सी है जो अंते परवाही है और है घगर, मेंथा, रूपारेल और रूपनगर ये ये भी क्या अंते परवाही न दिया है गगर, मेन्था, रूपारेल, रूपनगर, कांकनी, कांतली और साबी ये सारी के अंतunting परवाई नदिया है पारवती सजाई पर्योजना से कौन सा जिला लाप्रद है तो धोलपुर है, वहां की है ये पारवती सजाई पर्योजना सबसे शुष्क जिला कौन सा है जैसल मेर जैसल मेर क्या है सबसे शुष्क जिला है जैसल मेर और सबसे बड़ा जिला भी छेतरफल की दृष्टी से राजस्तान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है जैसल मेर है तो बड़े जिलों का ऐसे याद रखना है जे बी बी जे जैसल मेर बार्ड मेर बिकानेर जोदपूर ये क्या है बड़े जिले है राजस्तान के और अगर इनका छित्रफल याद रखे तो कई बार आरोही और आरोही करम पूछ लेते हैं तो 38, 28, 27, 22 याद रखना है 38, 28, 27, 22 जाता है नहीं अंदर तक याद करना मतलब उपर उपर से भी याद कर लेंगे न तो भी काम चल जाता है 38, 28, 27, 22 याद रखना है जैसल मेर बार्ड मेर फिर बिकानेर फिर है जोदपूर क्या है जैसल मेर बार्ड मेर जैसल मेर बार्ड मेर बिकानेर और जोदपूर इनका चित्रफल है 38, 38,000 कुछ है 38,400 सम्थिंग है तो मतलब हम सिर्फ यह भी याद रखेंगे न 38,000 तो भी काम चल जागा 38, 28, 27 याद रखना है सबसे ज़्यादा किसका है जैसल मेर का उसके बार्ड मेर जोदपूर कईबर आवरोही और आरोही करम भी पूछ लेते हैं तो इसलिए हमें याद रखना पड़ता है और चोटे पूछे तो सबसे छोटा जिला कौन सा है धोलपूर है और उसके बाद पूछे तो दोसा पहल तो यह हो गया है सबसे शुषक जिला है जैसल मेर और वर्षा की सबसे अधिक विशमता भी यहीं पे जैसल मेर में ही है और जनसंक्या घनत्व भी इसका ही सबसे कम है किसका जैसल मेर का तो नेक्स्ट है इसेप्टी सोल्स मिर्दा कहां पाई जाती है यह भीलवाड़ा और पाली में मिलती है कोंसी इसेप्टी सोल्स मिर्दा इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू